Hello and welcome friends, आज की ये वीडियो Tally Prime को लेकर के है। जब भी आप विड्रॉ करते हैं, ध्यान दीजिएगा, विड्रॉ का मतलब होता है पैसा निकालना, और जब ये बिजनेस वाली बात हो जाती है तो ऐसे कंडीशन में आप विड्रॉ कैसे कर पाएंगे, विड्रॉ करने की क्या जो है शर्तें हैं, कैसे हम विड्रॉ करेंगे Tally Prime के अंदर, आज हम पूरी बात उसी की करने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। Tally Prime का जो एडिट लॉग वर्जन है उसे मैं कर लेता हूं ओपन, और यहां पर हम आज विड्रॉ करके देखेंगे कि कैसे हम विड्रॉ कर सकते हैं, यानी पैसा निकाल कैसे सकते हैं, चाहे वो कैश में हुआ या बैंक के थ्रू भी जाना हुआ, तो दोनों तरीकों से इसे हम देखेंगे कि कैसे हम पैसा निकाल सकते हैं। ठीक है, तो चलिए आइए अब यहाँ पर कंटिन्यू करते हैं एजुकेशनल मोड में। ठीक है, सीखने के लिए सबसे अच्छा है ये। और यहाँ पर कोई एक कंपनी जैसे आलोक क्रिएशन ही है, तो इसी को हम ले लेते हैं। तो ये ले लिया हमने, आलोक क्रिएशन नाम की कंपनी ले ली है, देख सकते हैं। और अब क्या करना है, यहाँ पर हमें विड्रॉ की एंट्री करनी है। ठीक है, ध्यान रखिएगा, मैं यहाँ पर कहीं पर भी रिसिप्ट वाउचर में अभी एंट्री नहीं कर रहा हूं, मुझे जानकारी नहीं है कि इस कंपनी में क्या क्या हुआ है, तो हो सकता है कि नेगेटिव कैश आ सकता है। ठीक है, लेकिन चलिए हमें तो फिलहाल विड्रॉ करना है, विड्रॉ किस तरीके से किया जाए ये देखना है आज के इस वीडियो में। ठीक है, तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। We button press करके आ जाते हैं वाउचर में। अभी हम कौन से वाउचर में हैं? पेमेंट वाउचर में, यानी F5 में है। तो जाना कहां है? तो F4 वाले में जाना है। तो कीबोर्ड से फंक्शन बटन F4 press कर दीजिए। अब हम कहां आ गए? अब हम आ गए कंट्रा वाउचर में। आप क्रेडिट और डेबिट के फॉर्म में ये एंट्री कर सकते हैं, आप सिंगल एंट्री मोड में भी ये एंट्री कर सकते हैं, और आप टू या बाई के फॉर्म में भी ये एंट्री कर सकते हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो अभी चलिए क्रेडिट और डेबिट में ही देख लेते हैं। यहां पर ऊपर आप देख सकते हैं, यहां पे क्रेडिट आ रहा है, तो यहां पर हम एक बैंक का लेजर बनाएंगे। क्या बनाएंगे? बैंक का लेजर। तो अल्ट C, क्या प्रेस करना है आपको कीबोर्ड से? अल्ट के साथ C press करिएगा, तो ये लेजर क्रिएशन वाली विंडो ओपन हो जाती है। अब ये लेजर क्रिएशन वाली विंडो में हमें एक लेजर क्रिएट करना है। कौन सा लेजर क्रिएट करना है? तो जो लेजर क्रिएट करना है उसका नाम है बैंक ऑफ इंडिया। ठीक है, तो यहां पे लिख देता हूं BANK, bank of India. तो ये बैंक का नाम है। ठीक है, क्या है ये? बैंक का नाम है। तो यहाँ पे बैंक ऑफ इंडिया करके एंटर करिएगा। और यहाँ पे ग्रुप क्या होगा इसका? तो फिलहाल तो इसका ग्रुप होगा बैंक अकाउंट ही, तो यहाँ पे बैंक अकाउंट कर दीजिएगा। बाकी ये नाम किस नाम से आपका बैंक अकाउंट है ये देख लीजिएगा। ठीक है, यहाँ पर देखिए आलोक क्रिएशन ही जो कंपनी का नाम है उसी नाम से ये बैंक अकाउंट खुल रहा है। आपका जो भी नाम हो यहाँ पे दे दीजिएगा। तो यहाँ पर जो है बैंक अकाउंट नंबर दीजिएगा और नंबर देकर के एंटर कर दीजिएगा। और एंटर करके यहाँ पर इसका IFSC code जो भी होता हो, ठीक है, तो यहाँ पर जो भी IFSC code वगैरह होता है वो डाल करके एंटर कर दीजिएगा। अब इनवैलिड मत रखिएगा, ये ध्यान दीजिएगा। ठीक है, तो फिलहाल यहाँ नीचे आते हैं और स्विफ्ट कोड आता है। जब आप बाहर से पैसा मंगवाते हैं या सेंड करते हैं तो उसके लिए स्विफ्ट कोड की जरूरत पड़ती है, तो वो स्विफ्ट कोड आ जाएगा आपका। फिलहाल मैंने स्किप किया है। और यहाँ पर आपके ब्रांच का नेम आएगा, तो यहाँ पे देवरिया ब्रांच कर देते हैं, DEORIA। तो ये हो गया देवरिया ब्रांच और एंटर करेंगे, एंटर करेंगे। यहाँ पे चेक की डिटेल वगैरह देना है तो दे सकते हैं। अगर आप बैंक ऑफ इंडिया जो बैंक खाता आपने खोला है उसमें ओनर का नाम देना चाहते हैं तो यहाँ पे दे सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ कर दिया मिस्टर अजय, तो ये जो है नाम हो गया, एड्रेस वगैरह फिल कर सकते हैं। फिलहाल हम क्या करते हैं, एंटर एंटर करके इसको एक्सेप्ट करा लेते हैं। तो ये हो गया एक्सेप्ट। अब बैंक ऑफ इंडिया से कितना पैसा निकालना है आपको, ठीक है, तो यहाँ पर मान लीजिए हम यहाँ पे 4000 रुपए डाल देते हैं, तो ये 4000 रुपए बैंक ऑफ इंडिया से निकाला जा रहा है, ठीक है। देखिए यहाँ पे मैंने क्या कहा था, बैंक ऑफ इंडिया में तो हमारे पैसा है नहीं, तो ये नेगेटिव कैश यानी रेड में आ रहा है, इसका मतलब ये नेगेटिव कैश है। ऐसी एंट्री आपको नहीं करनी है, लेकिन आपको समझाने के लिए बाद में आप कैश रिसीव करा सकते हैं। आप कैसे कैश रिसीव कराएंगे वो कई सारे वीडियोस में बता चुका हूं। यहां पर कैश निकाल रहे हैं 4000 रुपए, तो ये 4000 रुपए कैश हो गया यहाँ पे। अब ये निकालने की एंट्री है, ध्यान दीजिएगा, ये निकालने की एंट्री है, तो यहां पे लिख देता हूं cash rupees 4000 withdraw from Bank of India, Bank of India, ये नरेशन डाल दिया हमने और नरेशन डाल करके एंटर कर दिया और एंटर कर दिया, तो ये एक्सेप्ट हो गया। अब मान लीजिए कभी कभी ऐसी कंडीशन आती है कि आपका टू और फ्रॉम के ये आ जाता है, ऐसा आ जाता है, तो आपको क्या करना है, देखिए ये आएगा कब, ये आपका डेबिट क्रेडिट ऑफ रहेगा, ऐसी स्थिति में ये आ सकता है, तो ये डेबिट क्रेडिट ऑफ कर दिया, तो देखिए यहाँ टू आने लगा, तो आपको कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ टू अगर आता है तो भी आप यहाँ पे बैंक ऑफ इंडिया का लेजर लगाइए, ठीक है। और देखिए यहाँ पे 4000 ऑलरेडी माइनस में चला गया है, कुछ और माइनस कर देते हैं, 400 रुपये और माइनस कर देते हैं, तो ये 400 रुपये फिर निकाले जा रहे हैं, किसमें, कैश में, तो ये कैश हो गया और एंटर करेंगे, एंटर करेंगे, एंटर करके इसको एक्सेप्ट करा लेंगे। यहाँ नरेशन डाल देंगे वही जो डाला था हमने, ठीक है, 200 रुपीज withdraw from कौन सा है ये, बैंक ऑफ इंडिया, तो यहाँ कर देते हैं बैंक ऑफ इंडिया, आपका जो भी बैंक का नाम हो वो डाल सकते हैं। तो देखिए कितने इजी वे में इसे आप इस एंट्री को कर सकते हैं। अब ये एंट्री हो गई, ठीक है, देख सकते हैं ना। तो उम्मीद करता हूं कि विड्रॉ की एंट्री आपको जरूर समझ में आई होगी कि विड्रॉ करना है तो कैसे करना है। अब बैंक टू बैंक करना है, अब बैंक टू बैंक करना है तो बैंक टू बैंक भी कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं, अब जैसे मान लीजिए बैंक ऑफ इंडिया से विड्रॉ कर रहे हैं, कितना कर रहे हैं, मान लीजिए 600 रुपए कर रहे हैं एग्जाम्पल के लिए, तो ये 600 हो गया, एंटर करेंगे। यहाँ पे अब कैश नहीं करना है, तो अब यहाँ पर एक अल्ट सी करके लेजर बना लीजिए एसबीआई का, तो ये एसबीआई कर दिया, ये भी बैंक अकाउंट ही रहेगा, और यहाँ पर एसबीआई का जो भी अकाउंट नंबर है तो वो डाल दीजिएगा और एंटर कर दीजिएगा। एंटर करके बाकी सारी डिटेल भरते हुए एंटर करते हुए नीचे आ जाइए और इसको एक्सेप्ट करा लीजिए। तो एसबीआई में पहुंच रहा है कितना रुपए, 600 रुपए। देखिए यहाँ पर टू और फ्रॉम, जो टू और बाई वाला सिस्टम है उसमें मैं करके दिखा रहा हूं ये, और बाकी यहाँ नरेशन वगैरह भर लीजिएगा, तो ये इस तरीके से हो जाएगा। अब मान लीजिए ये देखिए यहां पर तो एसबीआई हो गया, अब 600 रुपए एसबीआई में पहुंचे हैं कि नहीं पहुंचे हैं, तो यहां पे तो दिखा रहा है, लेकिन क्या हम 600 रुपए एसबीआई से, देखिए वहां पर तो रेड में आ रहा था, जैसे बैंक ऑफ इंडिया से कर रहे थे तो बैंक ऑफ इंडिया में तो पैसा ही नहीं था हमारे पास, तो वो रेड में आ रहा था। और ये सारी एंट्री कहां पर हो रही है ये भी ध्यान देने वाली बात है, ये सारी एंट्रीज हो रही है कंट्रा वाउचर में, ये ध्यान दीजिएगा। तो अगर मैं एसबीआई से 400 रुपए निकाल करके बैंक ऑफ इंडिया में दे दूं तो क्या होगा, तो यहां पर अभी एसबीआई का लेजर लगाया है हमने और यहां पर 400 रुपए निकाल रहा हूं, तो एसबीआई में अगर 400 निकाल लूं तो 600 पड़ा हुआ है, तो 400 निकाल लूंगा तो कितना बचेगा, 200 बचेगा। तो जैसे ही एंटर करेंगे, ये देखिए यहां पे एंटर किया, एंटर किया, एंटर किया, तो अब एसबीआई में नीचे क्या दिखा रहा है, ये देखिए करंट बैलेंस क्या दिखा रहा है, 200 रुपए दिखा रहा है। और बाई के अंदर हम क्या करेंगे, बैंक ऑफ इंडिया का लेजर लगा देंगे, तो बैंक ऑफ इंडिया तो ऑलरेडी माइनस में है, तो यहां पर जो है 400 रुपए अगर मैं डाल देता हूं, अब ये देखिए ये 400 रुपए डाल दिया इसमें, एंटर किया, एंटर किया, एंटर किया, तो देखिए ये 400 रुपए डाल दिया हमने और 400 transfer to Bank of India, ये हमने नरेशन डाल दिया, बैंक ऑफ इंडिया कर देंगे, ये हमने दे दिया नरेशन में और एंटर करके इसको एक्सेप्ट करा लिया। तो देखिए कितना बेहतरीन है ये तरीका कि आप विड्रॉ करना है विड्रॉ करिए। कल मैंने आपको डिपॉजिट करना बताया था कि डिपॉजिट करना है तो कैसे आप डिपॉजिट कर सकते हैं। तो जो भी आप करना चाहते हैं बहुत ही इजीली, आसानी के साथ एकदम इजी वे में कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए उम्मीद करता हूं कि पूरी वीडियो आपको समझ में आई होगी। फिर भी कोई कंफ्यूजन हो तो जरूर पूछिएगा, जिन लोगों के सवाल रह गए हैं वो उनका जवाब भी जल्दी मिल जाए।